हेलो गाइज, देखिए सबसे पहली चीज़ एक इंफॉर्मेशन आपको दे दूं मैं कि भाई जो है इस बार 2025 में जो भी ट्वेल्थ के लिए अपीयर हो रहे हैं तो वो कंपटीशन जो है थोड़ा सा एनहांस कर दिया एक तरह से सीबीएसई ने। क्या एनहांस किया है उन्होंने? 50% क्वेश्चन कंपटीशन लेवल के डाल दिए हैं, फर्स्ट चीज़। सेकंड वन कि भाई अगर आप कंपटीशन के साथ नहीं चलेंगे, आप समझिए जब 50% कंपटीशन लेवल बढ़ा दिया ट्वेल्थ का, तो आप ये मान के चलिए कि कम से कम इतना ही परसेंट एनहांस होने वाला है नीट का भी कंपटीशन। बाकी आप लोग जानते हैं कि भाई जो है इस साल भी नीट के लगभग 25 से 26 लाख बच्चों ने भरा एग्ज़ाम, 26 लाख I think, 26 lakhs. Competition enhance हो रहा है और सीबीएसई भी उस चीज़ को समझ रहा है, तो सीबीएसई और एनटीए दोनों मिलके कंपटीशन ज़्यादा एनहांस कर रहे हैं, कंपटीशन लेवल को एनहांस किया जा रहा है, इसीलिए इन्होंने सीबीएसई में ही कंपटीशन लेवल एनहांस कर दिया। आप समझिए जैसे इस बार रिजल्ट आया, हर बार पिछले दो साल से आ रहा है कि लगभग 50% स्टूडेंट इलेवन में फेल कर दिए। अगर आप थोड़े भी एवरेज से नीचे हैं तो आप फेल हैं, तो पास ही सिर्फ बहुत अच्छे वालों को कर रहे हैं। तो आप समझिए अब उस चीज़ को कि वो कंपटीशन लेवल ट्वेल्थ में बढ़ा रहे हैं। ट्वेल्थ में बढ़ाने का मतलब ये है कि वो अपने आप को वो चाहते हैं कंपटीशन लेवल पे वर्क हो और आपका कंपटीशन लेवल तैयार हो। तो अगर आप ऐसे ही एवें ही पढ़ते रह गए, इधर उधर ऐसे ही टाइम पास कर रहे हैं, आप कॉम्पिटिटिव फील्ड में नहीं उतरे, आप कंपटीशन के लिए तैयारी नहीं कर रहे, आप कंपटीशन के तरीके से नहीं पढ़ रहे, आप बस ऐवें ही पढ़े जा रहे हैं क्योंकि आपके घर के पास है, घर के बगल में है, बहुत दूर नहीं जाना पड़ रहा, बहुत सारी चीज़ें हैं। आप समझो कि कंपटीशन जो है, कंपटीशन लेवल जो है आपको सर्च करना है कि कौन पूरी मार्केट में मुझे कंपटीशन लेवल के लिए प्रिपेयर कर पाएगा। ठीक है, बहुत दूर की बात नहीं कर रहा मैं कि भाई कोटा चले गए खामखाई, वहाँ जाके फिर आ, गलत एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो गए, वो चीज़ की बात ही नहीं हो रही। बात यहाँ पे हो रही है कि भाई आपके आसपास भी अगर दो तीन किलोमीटर के एरिया में ऐसा कोई है या ऐसी कोई टीम है, टीम you know team मैं बोल रहा हूँ, जो कंपटीशन लेवल को प्रिपेयर करवा सकती है for twelfth and for also your NEET exam, वहाँ अप्रोच करें, ज़्यादा अच्छा है, बजाय इसके यूँ ही कहीं बस टाइम पास कर रहे हैं कि हाँ ठीक है जा रहे हैं, दुनिया जा रही है तो मैं भी जा रहा हूँ, बस मैं टाइम पास कर रहा हूँ, ठीक है चल रहा है। मैं ये नहीं देख रहा कि मुझे कंपटीशन लेवल का कौन अप्रोच कर रहा है, कौन पढ़ा रहा है, कौन बेस्ट लेवल प्रेजेंट कर रहा है, मेरे लिए क्वेश्चंस हो रहे हैं सारे, बहुत सारी चीज़ें। और सीबीएसई के बढ़ा देने की वजह से मैं बता दूं आपको, आप मान के चलिए कि आपकी ट्वेल्थ में परसेंटेज बहुत डाउन चली जाएगी अगर आप कंपटीशन लेवल पर प्रिपेयर नहीं करते हैं। तो थोड़ा सा माइंड को यूज़ करिए, थोड़ा सा यूज़ करिए और अपने आप को उस जगह सेट करिए जहां कंपटीशन लेवल चलता हो, जहां कंपटीशन लेवल के लिए वर्क होता हो, उसके लिए एफर्ट्स लगाए जाते हों, आपके लिए वर्क होता हो, आपको असाइनमेंट दिए जाते हों, प्रिपरेशन किया जाती हो, आपके लिए काम किया जाता हो, आपको जो है टे-, टेस्ट में रखा जाता हो रेगुलर, आपके ऊपर काम किया जाता हो, आपको कभी-कभी काउंसलिंग की रिक्वायरमेंट हो उसके लिए काम किया जाता हो। बहुत सारी चीज़ें हैं। एक पूरे साल प्रिपेयर रहने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, पूरे साल प्रिपरेशन करने की ज़रूरत होती है। आप समझे मैं लास्ट के दो महीने या एक महीने पढ़ लूँगा और मेरा हो जाएगा काम, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला, ठीक है। कंपटीशन के टाइम में आप प्रॉपर क्लासरूम में अटेंड कर रहे हैं, प्रॉपर क्लासरूम में आ रहे हैं, आप रेगुलर आपके ऊपर काम किया जा रहा है, आप रेगुलर टच में हैं, रेगुलर क्राउड चल रहे हैं, रेगुलर सब कुछ हो रहा है और आप उसको कॉन्सेप्ट वाइज कंपटीशन लेवल पे तैयार कर रहे हैं। आप ऐसे रट्टे नहीं मार रहे सिर्फ कि भाई रट लिया चलो हो गया आ गया, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन आया ख़त्म। अब ऐसा ट्वेल्थ में ही बोल रहे हो, फिफ्टी परसेंट ऐसा होगा जो कॉन्सेप्चुअल होगा, आप समझिए वो ख़त्म बात हो गई। आप रट के पहुंच गए कि भाई दो फॉर्मूले इसके फिजिक्स के पढ़े, दो फॉर्मूले केमिस्ट्री के पढ़े, थोड़ा बहुत इसका पढ़ लिया, थोड़ा बहुत बायो रट ली, हो गया, ठीक है, और पहुंच गए, पेपर दे दिया, नंबर आ गए। वो वाला गेम इन्होंने ख़त्म कर दिया है। कंपटीशन या कॉन्सेप्चुअल लेवल पे अगर आप नहीं गए, थोड़ा भी ट्रिकी क्वेश्चन आया, आप डेफिनेटली ख़त्म है, आपके ट्वेल्थ में मार्क्स नहीं आएंगे, आप नीट के तो काबिल हैं ही नहीं। फिर ये आपको सोचना है। अब चाहे इसमें मैं बात करूं, कोई बच्चा भी टेंथ पास करके आ रहा है, उसके लिए भी ये बात हो रही है, उसके लिए तो बहुत अच्छा है कि भाई वो टेंथ पास करके आ रहा है तो उसको इलेवेंथ में अपने आप को एक्सपेंड करने के लिए पूरा टाइम मिले। कोई ट्वेल्थ में पढ़ रहा है या ट्वेल्थ अपीयरिंग है, ट्वेल्थ अपीयरिंग के लिए भी ये चीज़ बहुत अच्छी है कि भाई इस साल वो ट्वेल्थ मतलब 2025 में ट्वेल्थ के एग्ज़ाम देगा। प्लीज़ कंपटीशन लेवल पे प्रिपेयर करें, टाइम पास बिल्कुल ना करें। अगर टाइम पास करेंगे, क्योंकि आप अपना ज़्यादातर प्रॉब्लम क्या है, टाइम बचा रहे हैं। अरे भाई टाइम तो बचा लिया तूने, तुझे आया तो कुछ नहीं ना, तूने उस लेवल का ना प्रिपेयर किया ना उस लेवल का तैयार किया, बस हाँ चले जा रहा है, बस पढ़े जा रहा है, हाँ हुए जा रहा है, बस होता जा रहा है। बट एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन मार दिया तो आप ख़त्म, आपको कुछ पता ही नहीं है। आप बस हाँ पढ़ लिया जी, मेरे को ये पता है, मेरे को ये पता है, ये मैं जानता हूँ, ये मैं जानता हूँ, हो गया। दो क्वेश्चन उससे कॉन्सेप्ट फेंके, आप ख़त्म हो गए। ये प्रिपरेशन रहेगी तो आप 2025 में जो भी नीट का एग्ज़ाम भरने वाले हैं, इवन ट्वेल्थ का भी 2025 में जो नीट का एग्ज़ाम 25, 26, 27 लाख लोग जो भरेंगे, आप वहाँ पे एग्जिस्ट भी नहीं करते। आप समझिए, आप बस टाइम पास कर रहे हैं, क्योंकि क्योंकि आपको अपना टाइम बचाना है, आप सिर्फ टाइम पास करेंगे। टाइम बचा रहे हैं अभी, टाइम पास चल रहा है, आप कोई कॉन्सेप्चुअल नहीं सीखेंगे, कोई कंपटीशन लेवल नहीं सीखेंगे, आप बस टाइम पास कर रहे हैं। हाँ ठीक है, घर वाले चाहते हैं मैं पढ़ लूँ, थोड़ा सा ट्वेल्थ का एग्ज़ाम हो जाए मेरा, इलेवेंथ का एग्ज़ाम हो जाए मेरा, बस मैं कहीं ऐसे ही ऐरे गहरे पे पहुँच जाऊँगा, पढ़ाई चल रही है, बस चलता जा रहा है जी, क्या दिक्कत है, करना क्या, थोड़ी बहुत मौज मस्ती होगी, चलेगी, क्या प्रॉब्लम है, थोड़ा बहुत अपना पता ही है कि भाई यारी दोस्ती भी चली रही है, प्रॉब्लम क्या है, क्या दिक्कत है, कंपटीशन होता रहेगा, हमें क्या करना है, हम थोड़ी कंपटीशन के लिए पढ़ने आए हैं। प्लीज़ थिंक ओवर इट. नहीं सोचोगे अभी एक साल पूरा चला जाएगा, अगले साल सोचोगे तो एक साल ड्रॉप करके आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, उसमें भी शायद वो सिलेक्शन हो या ना हो, कोई गारंटी नहीं है उसकी। आप समझिए, कोई गारंटी नहीं है उसकी। इसलिए बेस्ट की मैं बात करूं, प्लीज़ आपके ऊपर काम कहाँ किया जा रहा है बेस्ट तरीके से, और आपको कॉम्पिटिटिव लेवल का कहाँ पे एजुकेट किया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है, आपके ऊपर काम वर्क हो रहा है, ये चीज़ें ध्यान देनी बहुत ज़रूरी है। नहीं करोगे तो बिल्कुल मैं बता रहा हूँ, एग्जिस्ट भी नहीं करते आप जो आप सोच रहे हैं, जो आपका ड्रीम है। Okay, please think over it. Thank you.